नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं mukesh help. हमेशा की तरह आज फिर मैं आपके लिए एक नई जानकारी लेके आया हूँ। दोस्तों, मेरा नाम मुकेश है। आज मैं आपको कुछ ऐसे स्थानों के बारे में बताऊंगा जिनका इतिहास बहुत पुराना और पवित्र है। स्थान छोटे ज़रूर हैं, लेकिन उन स्थानों की मान्यता बहुत बड़ी है और बहुत सारे लोग तो उन स्थानों के काफ़ी करीब जाते हुए भी उन स्थानों को नहीं देखते, क्योंकि उन लोगों को उन स्थानों की पूर्ण जानकारी नहीं है। अब आप यही सोच रहे होंगे कि इतने पवित्र स्थानों की जानकारी हमें क्यों नहीं है, तो आप अब मत सोचें, क्योंकि मैं आज आपको इसकी जानकारी विस्तार से बताऊंगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जब शीतकालीन के समय चारों धाम में बर्फबारी होती है और चारों धाम के कपाट बंद हो जाते हैं, तो चारों धाम की पूजा अर्चना कहाँ होती है? तो दोस्तों, आज मैं आपको उन्हीं स्थानों के बारे में बताऊंगा जो char dham की तरह ही पवित्र स्थान हैं, क्योंकि एक साल में छः महीने तक चारों धाम की पूजा अर्चना उन्हीं स्थानों में होती है। लेकिन इससे पहले आप अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल mukesh help को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, अब शुरू करते हैं। पहले स्थान का नाम है kharsali. kharsali gaon uttarakhand के उत्तरकाशी ज़िले में स्थित है। यह एक बहुत प्राचीन गांव है। गांव छोटा ज़रूर है, लेकिन यहाँ की महिमा बहुत बड़ी है। इस गांव में प्राचीन शनि मंदिर है। शनि मंदिर की कहानी पांडवों के समय की है। अगर मंदिर से जुड़ी कहानियों और इतिहासकारों के विचार को माने तो यह स्थान पांडवों के समय का माना जाता है और इसलिए कहा भी जाता है कि इस मंदिर का निर्माण पांडवों ने कराया था। इस शनि मंदिर में एक अखंड ज्योत भी मौजूद है। ऐसी मान्यता है कि इस अखंड ज्योत के दर्शन मात्र से ही जीवन के सारे दुख दूर हो जाते हैं। इस शनि मंदिर से पाँच किलोमीटर की दूरी में शनि की बहन यमुना जी का तीर्थ स्थान है, जिसे हम यमुनोत्री धाम के नाम से जानते हैं। प्रतिवर्ष अक्षय तृतीया पर शनिदेव अपनी बहन यमुना जी से मिलने यमुनोत्री धाम जाते हैं और दीपावली के बाद भाई दूज के पावन पर्व में शनि की डोली बहन यमुना जी को लेने यमुनोत्री धाम जाती है। यमुनोत्री धाम में सुबह से ही पूजा अर्चना होती है। उसके बाद यमुना की मूर्ति को गर्भगृह से निकालकर और पूरे विधि विधान के साथ यमुनोत्री धाम मंदिर के कपाट शीतकाल के लिए बंद कर दिए जाते हैं। इसके बाद माँ यमुना जी की मूर्ति को डोली में बिठाकर खरसाली गांव लाया जाता है। खरसाली गांव में स्थित यमुना मंदिर में मूर्ति को स्थापित किया जाता है और पूरे छः माह तक श्रद्धालु यहीं खरसाली गांव में यमुना जी के दर्शन एवं पूजा अर्चना करते हैं। दोस्तों, दूसरे स्थान का नाम है मुखवा गांव। मुखवा गांव जिसे मुखवास गांव भी कहते हैं। मुखवा गांव भगीरथी नदी के तट पर स्थित है। मुखवा गांव उत्तरकाशी से 75 किलोमीटर की दूरी पर स्थित। गंगोत्री धाम में शीतकालीन के समय बहुत ज़्यादा बर्फबारी होती है तो दीपावली के बाद गंगोत्री धाम के कपाट बंद कर दिए जाते हैं, लेकिन उससे पहले माँ गंगा की मूर्ति को पूरे विधि विधान के साथ गंगोत्री मंदिर से मुखवा गांव लाया जाता है और पूरे छः महीने माँ गंगा की पूजा अर्चना इसी मुखवा गांव में की जाती है। इसीलिए मुखवा गांव को माँ गंगा का मायका भी कहा जाता है। दोस्तों, तीसरे स्थान का नाम है ऊखीमठ। ऊखीमठ का मूल नाम उस मठ था जो बाद में परिवर्तित होकर ऊखीमठ हो गया। ऊखीमठ उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले से 41 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ऊखीमठ एक तीर्थ स्थल है जिसका इतिहास बहुत प्राचीन है। सर्दियों के समय और दीपावली के बाद जब केदारनाथ धाम के कपाट बंद होने से पहले केदारनाथ धाम से मूर्ति को पूरे विधि विधान के साथ ऊखीमठ लाया जाता है और ऊखीमठ में स्थित ओमकारेश्वर मंदिर में स्थापित किया जाता है और पूरे छः माह तक महादेव की पूजा अर्चना ऊखीमठ में होती है। दोस्तों, आपने देखा तीनों धाम में आप शीतकालीन के समय दर्शन कर सकते हैं क्योंकि दर्शन करने के लिए दूसरे स्थान निर्धारित हैं, लेकिन बद्रीनाथ धाम में ऐसा नहीं है। बद्रीनाथ धाम में केवल छः महीने के लिए ही दर्शन होते हैं, बाकी छः महीने उनके कपाट बंद रहते हैं। लेकिन कहा जाता है कपाट बंद हो जाने के बाद भी छः महीने उनकी आराधना और पूजा होती है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि कपाट बंद होने के बाद उनकी पूजा अर्चना कौन करता है, तो हम आपको बता दें, सर्दियों में बद्रीनाथ धाम की पूजा का अधिकार सिर्फ देवताओं और माँ लक्ष्मी को होता है। इसकी भी एक बहुत बड़ी कहानी है। इसकी कहानी मैं आपको बद्रीनाथ धाम की संपूर्ण यात्रा में ज़रूर बताऊंगा।
दोस्तों, मैंने आपको शीतकालीन के समय चारों धाम की पूजा अर्चना कहाँ होती है, इनकी सारी जानकारी आपको बता दी है और उन पवित्र स्थानों के नाम भी बता दिए हैं। अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि ये जानकारी दूसरे लोगों तक पहुँचे और मेरे चैनल mukesh help को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।